तो गाइज़ अब हम लोग सीख लेते हैं कि किस तरीके से हमारे ब्लॉग को गूगल बिंग जैसे सर्च इंजन्स में लाया जाता है। तो आप अगर अपने website को चाहते हो, अपने ब्लॉग को चाहते हो कि गूगल जैसे सर्च इंजन पे आपका रिजल्ट आए और उसके बाद उससे ट्रैफिक आए, तो आपको क्या करना पड़ेगा अब फटाफट से जान लीजिए। देखिए ये डैशबोर्ड में आ चुके हैं हम लोग यहाँ पे, क्योंकि हम लोगों ने एक योस्ट का जो Yoast SEO plugin है हमारा, जो बहुत इंपॉर्टेंट प्लगइन है, उसको इंस्टॉल किया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, आपको जाना है Yoast SEO पे, right, and Yoast SEO plugin पे क्लिक कीजिए। तो इसके बाद आपको यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मतलब आपको ऑप्शन मिलेगा वेब मास्टर टूल्स का, इस पर क्लिक कीजिए। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल वेरिफिकेशन कोड, तो Google Search Console पे क्लिक कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, जैसे कि HTML tag. तो इस वाले कोड को हम लोग क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे एक्चुअली गो मतलब यहाँ पे कुछ इस तरीके से बता रहा है, बट इस कोड को क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और हमें कहाँ पे पेस्ट करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप इस कोड को यहाँ पे पेस्ट करोगे, ठीक है, आपको हेड वेड में जाना नहीं है, सिंपली आप यहाँ पे पेस्ट करोगे, सेव चेंजेस पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो ये कोड एक ऑटोमेटिकली आपका ले लेगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी तक काम हुआ नहीं है। अब यहाँ पे हमें वेरीफाई करना है, वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो website है वो गूगल पे वेरीफाई हो चुका है और अब हम लोग Google Search Console पे चल सकते हैं, ठीक है, एंड वहाँ पे हम लोगों का website का अलग काम होगा। तो यहाँ पे आप चलिए व्यू your list, ये एक्चुअली अलग चीज़ है। अब आप लोग क्या कर सकते हो ना, मैं आपको दिखा देता हूँ। अब आप, आप लोग Google Search Console पे अपना आ जाओ, ठीक है, इस, इसको आप लोग सर्च कर सकते हो, गूगल पे लिखिएगा Google Search Console और सेम ईमेल आईडी से आप लोग लॉगिन हो जाइएगा जिससे आप लोग ये सब कर रहे हो, ठीक है। उस पर आ जाने के बाद आप लोग इस पर लॉगिन हो जाओगे Google Search Console पे। मेरा ऑलरेडी लॉगिन था, तो यहाँ पे आपको जितने भी लिस्ट हैं सब देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे तीन website दिख रहे हैं, आपको दिख रहा है। URL prefix पे फिर से चलते हैं एंड हमारा जो ये URL है सब डोमेन लेके, तो इसको पेस्ट करके Continue पे क्लिक करते हैं। तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपको दिखेगा ownership auto verified, ठीक है। अब गो टू property पे क्लिक करते हैं तो आप देखिएगा यहाँ पे अब आपके पास पैसा, जैसे यहाँ पे दो डोमेन मुझे दिख रहा है, तो ये मेरा मेन डोमेन है और ये हिंदी डॉट पैसा हंड्रेड डॉट इन ये मेरा सब डोमेन है। इसी पे मैं आपको करके दिखा रहा था, तो आपको अपना मेन डोमेन के हिसाब से दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि मेरा ये वाला डोमेन है तो ये खुल गया, ठीक है, मुझे यहाँ पे ऑप्शन आ गया। तो आपको भी कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको क्या काम करना है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साइट मैप पे आपको चलना है, ठीक है। अब आप अपने website पे चलिए एंड यहाँ पे आपको मैं ले चलता हूँ इस, जैसे ये मेरा website है, ठीक है, हिंदी डॉट पैसा हंड्रेड डॉट इन आपको पता होगा। तो यहाँ पे स्लैश देते हैं।
तो आपको इस तरीके से करना है, domain name के बाद स्लैश देके site map dot X M L देना है एंड इस तरीके से आपको निकालना है, ठीक है। तो अगर आपके website में ऑलरेडी XML sitemap है तो कुछ इस तरीके से खुल जाएगा, राइट। ये खुल जाने का मतलब है आपको और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये साइट मैप देखिए Yoast SEO से जनरेट हुआ है। बाई चांस अगर हम लोग Yoast SEO अभी तक डाले नहीं होते तो हमारे पास ये जो नीचे साइट मैप्स हैं ये सब नहीं मिलता। अब आपको देखिए बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आपको कौन से साइट मैप डालना है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे इस पे आइए, add a new site map Google search console पे, यहाँ पे आप लोग ऐसे ही करके डालिए site map dot X M L. यहाँ पे आपको सक्सेसफुली फेच, ये देखिए could not fetch दिख रहा है, ठीक है। तो don't worry, आपको अवॉइड करना है इस चीज़ को। आप लोग यहाँ पे क्या कीजिए, अब यहाँ पे जो साइट मैप आपका ओपन हुआ है, मतलब जो लिंक आपको दिख रहा है, यहाँ पे स्लैश नहीं देना है, तो इसको अब हम लोग सबमिट करते हैं। चलिए यहाँ पे सक्सेस हो रहा है, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपको पोस्ट साइट मैप, ये पहला वाला दिख रहा है, आप इसको open link in new tab करके ये वाला कॉपी कर लीजिए, स्लैश के बाद जितना भी है कॉपी कर लीजिए एंड यहाँ पे आप ऐसे करके सबमिट कीजिए, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग हर चीज़ में करेंगे, page, category, post tag, author, site map. तो इन चारों को हम लोग क्या करेंगे, इन चारों को वैसे ही करके यहाँ पे सबमिट कर लेंगे। तो ये जो कैटेगरी वाला है ये हम लोग कर नहीं सकते हैं because यहाँ पे नहीं, एक्चुअली इस URL से लेना देना नहीं है, आपको ऊपर वाला ही तो कॉपी करना है। तो ये कर लेते हैं, चलिए कैटेगरी वाला भी और पेज, ठीक है जी। तो हमारे यहाँ पे जितना भी था ये सब सब हमने कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ग्यारह साइट मैप डिस्कवर किया है पेज वाला में। पोस्ट वाला में देखिए सात यहाँ पे दिख रहा है, पोस्ट टैग है ये एक्चुअली। यहाँ पे पोस्ट वाला मेन है, जो भी आप पोस्ट करोगे, जितने भी पोस्ट करोगे वो यहाँ पे आप देखने को मिलेगा। फिलहाल यहाँ पे तीन ही डोमेन है पोस्ट के रिलेटेड, तो वो यहाँ पे दिख रहा है। मतलब आपको ज़्यादातर अभी आपको समझने का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो नीचे एक could not fetch करके आ रहा है, इसको आप क्या कीजिए, ऐसे कीजिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा रिमूव साइट मैप का। तो ये अब यहाँ पे देखिए जितने भी साइट मैप है जो हम लोगों ने फिलहाल ऐड किया है वो सब सक्सेस शो हो रहा है, यानी कि ठीक है। अब आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। अब आपका जो भी पोस्ट करोगे वो यहाँ पे गूगल पे ऑटोमेटिकली कुछ कुछ दिनों के बाद बाद सबमिट हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो कि पोस्ट करने के तुरंत बाद मान लेते हैं जैसे कि हमने ये पोस्ट किया है, दो पोस्ट ऑलरेडी किया है ना हमने, तो ये आप चाहते हो कि दो पोस्ट फटाफट से आने लगे गूगल पे, तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग इस लिंक को कॉपी करोगे, इस पोस्ट के लिंक को कॉपी किए एंड यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे इंस्पेक्ट एनी URL होता है, तो हमें ये वाला एंटर करना है। कुछ देर के बाद आपको कुछ इस तरीके से रिजल्ट शो होगा, URL is not on Google. तो आपको देखिए तुरंत तो गूगल में आ नहीं जाएगा ना, हर किसी को काम करना पड़ता है, पूरा सिस्टम काम करता है, इसलिए तो रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग पे आपको क्लिक करना है और एक दो मिनट का टाइम लगता है इसमें, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो गाइज आप देख सकते हो थोड़ी देर के बाद हमें इस तरीके से मैसेज आया है इंडेक्सिंग रिक्वेस्ट, यानी कि ये जो इंडेक्स हम लोग रिक्वेस्ट किए थे वो रिक्वेस्ट हो चुका है। अब कुछ टाइम के बाद गूगल पे हमारा जो यूआरएल है ये वाला, ये वाला हमें देखने मिलेगा, ठीक है, रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा धीरे धीरे। तो ऐसे ही करके आप लोग इस वाले को भी कीजिए, ठीक है, जो मैनुअल है उसको भी आप लोग कर सकते हो। फिलहाल मैं नहीं करता हूँ, आप लोग ऐसे करके कीजिएगा। और वैसे भी हम लोगों ने क्योंकि साइट मैप्स को ऐड कर दिया है, तो जितने भी पोस्ट हम लोग फ्यूचर में करेंगे हम लोग को मैनुअली यहाँ पे इस तरीके से ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसीलिए हम लोगों ने साइट मैप्स को डाला है। आप देखोगे पोस्ट साइट मैप में अगर आप चलोगे और यहाँ पे ओपन साइट मैप पे क्लिक करोगे तो आपको इस दोनों यूआरएल को दिख रहा है, मतलब ये जो दो पोस्ट है हमारा, वो दोनों पोस्ट का यूआरएल यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि गूगल खुद ब खुद इन दोनों यूआरएल को अपने अंदर समा लेगा, थोड़े टाइम के बाद अपने अंदर ले लेगा। ओके, तो अब धीरे-धीरे गूगल से आपको ट्रैफिक मिलने लगेंगे, क्योंकि ये अभी-अभी हमने बनाया है इसलिए डेटा प्रोसेस करने में टाइम लगता है। अब देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, पैसा हंड्रेड जो मेन डोमेन है मेरा, उसमें आप देखिए 147 ट्रैफिक मिला है मुझे एक महीने के अंदर अंदर। वैसे मैं आपको बता दूं, देखिए आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि ब्लॉगिंग में आपको धैर्य रखना है। अभी मेरा एक महीना हुआ है और मात्र 147 टोटल ट्रैफिक हुआ है, लेकिन वही बात है ना, आप अगर एक साल तक आंख मूंद कर ब्लॉगिंग करते हो तो आपको बहुत ट्रैफिक मिलेगा। आज 147 है तो कुछ महीनों के बाद 14,000 15,000 मिलना स्टार्ट हो जाएगा एक एक महीने में। उसके बाद हो सकता है कि जितना मेहनत उतना ही है, तो हो सकता है 1 लाख के ऊपर ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा एक एक महीने में। और ऐसा ही होता है, जितना पुराना आपका website होगा, जितना आप काम करोगे, जितना पोस्ट लिख पाओगे, उतना ही ज़्यादा आपको ट्रैफिक मिलेगा, ठीक है। तो गूगल एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है हम लोगों को ट्रैफिक लाने के लिए। वैसे देखिए ये एक ऑप्शन था आप लोगों के लिए गूगल में ऐड करके website में ट्रैफिक लाना, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जिससे आप लोगों का जो website है या पोस्ट है वो फटाफट से गूगल में रैंक करना स्टार्ट होगा। क्या वो ऑप्शन है, हम लोग ज़रूर बात करेंगे इसी चैनल पर। आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है, मैं और भी वीडियोस अपलोड करूंगा इन सब चीज़ों को लेकर, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाकी चैनल, वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ।